सो प्यारे बच्चों, आज हम लोग अपने पुराने चैप्टर को, रनिंग चैप्टर को आगे बढ़ाने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था किसके बारे में? स्पीड के बारे में पढ़ा था, ठीक है। हमने पढ़ा कि बेटा स्पीड जो है वो दो तरह के हो सकते हैं। एक को हमने क्या बोला बेटे? एक को बोला average speed, average speed and एक को हमने बोला instantaneous speed, instantaneous speed. Okay, average speed कैसे निकालेंगे बेटा? तो वो देखा हमने कि आपको क्या करना है, total distance upon total time करना है। और इंस्टेंटेनियस स्पीड के लिए आपको क्या करना है, dx upon dt करना है, ठीक है। ये दो चीज हमने देखा, ठीक है, अपने लास्ट लेक्चर में। अब बेटे देखो, किसी चीज को डिवाइड करने के, किसी चीज को कैटेगराइज करने के कई सारे तरीके हो सकते हैं। ये कैटेगराइज करने का एक तरीका था। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम लोगों को कैटेगराइज करना हो तो एज के बेसिस पे कर सकते हैं, बच्चे, जवान, बूढ़े, ऐसा। मेल फीमेल के बेसिस पे करना चाहें तो मैन वुमेन ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। तो एक ही चीज को कैटेगराइज करने के कई सारे तरीके हो सकते हैं। तो उसी तरह से स्पीड का एक कैटेगरी इस तरीके से हमने निकाला। इसी प्रकार से स्पीड को हम एक और तरीके से डिवाइड कर सकते हैं और वो कहलाता है बेटा, एक को हम कह सकते हैं यूनिफॉर्म स्पीड, यूनिफॉर्म स्पीड, और एक को कहते हैं बेटे non uniform, non uniform speed, ठीक, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। क्या मतलब हुआ यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म का, समझते हैं। यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है बेटा, अगर स्पीड कांस्टेंट है, ठीक है, v बराबर यहाँ पर क्या रहेगा, कांस्टेंट। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई चीज 5 मीटर पर सेकेंड से चल रही है तो वो कांस्टेंटली क्या होगा, 5 मीटर पर सेकेंड से ही चलेगा। एंड नॉन यूनिफॉर्म स्पीड क्या हो जाती है, जिसमें v क्या होता है, कांस्टेंट नहीं रहता, बदलता रहता है, ठीक है, कांस्टेंट नहीं रहता, बदलता रहता है, उसको हम नॉन यूनिफॉर्म स्पीड कहते हैं, ठीक है बेटे। अच्छा, मान लो कि आप अगर पांच मीटर पर सेकेंड से चल रहे हो बेटा, आपका यूनिफॉर्म स्पीड है, आप पांच मीटर पर सेकेंड से चल रहे हो, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि आप एक सेकेंड में कितना आगे बढ़ जा रहे हो बेटा, पांच मीटर, पांच मीटर एक सेकेंड में, तभी तो फाइव मीटर पर सेकेंड होगा ना। फिर अगले एक सेकेंड में क्या होगा बेटा, आप पांच मीटर फिर बढ़ जाओगे, फिर अगले एक सेकेंड में क्या होगा, पांच मीटर आप फिर बढ़ जाओगे, है ना, फिर अगले एक सेकेंड में पांच मीटर आप और बढ़ जाओगे। तो आप क्या देख रहे हो बेटा, जब हम एक एक सेकेंड का ये एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक एक सेकेंड का रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम ले रहे हैं, सेम इंटरवल ऑफ टाइम ले रहे हैं, तो हर एक इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में अपन देखो इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं, है ना, इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं। तो जब भी इस टाइप का मोशन होता है जिसमें इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है? यूनिफॉर्म स्पीड कहा जाता है। ठीक है, तो we can define uniform speed as uniform speed कैसे डिफाइन कर सकते हैं? If a body travels equal distance, equal distance in equal interval of time, in equal interval of time, then the speed of body is called uniform speed, is called uniform speed. ठीक, तो ये हो गया बेटा यूनिफॉर्म स्पीड का डेफिनेशन। ओके, इक्वल डिस्टेंस चलेंगे इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। बट अगर बेटे v कांस्टेंट नहीं है तो वो बदलता रहेगा। मान लो अभी पाँच मीटर पर सेकेंड है तो आगे क्या हो जाएगा, छह मीटर पर सेकेंड, सात मीटर पर सेकेंड, आठ मीटर पर सेकेंड, ऐसा हो जाएगा। तो इस एक सेकेंड में आप क्या चल रहे हो बेटा, पाँच मीटर। फिर अगले एक सेकेंड में क्या चलोगे आप, छह मीटर। फिर अगले एक सेकेंड में क्या चलोगे आप, सेवन मीटर। फिर अगले एक सेकेंड में क्या चलोगे आप, एट मीटर। तो यहाँ क्या हो रहा है बेटा, यहाँ क्या हो रहा है कि हर एक इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, हर एक इक्वल इंटरवल, एक एक सेकेंड का इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम लिया है, बट उसमें इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल नहीं कर रहे हो। डिस्टेंस आपका जो ट्रेवल हो रहा है वो अनइक्वल हो रहा है। ठीक है, ऐसे वाले, अ, इसको मोशन को हम लोग क्या कहते हैं, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड कहते हैं या नॉन यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं। ठीक है, तो कैसे डिफाइन करेंगे बेटा नॉन यूनिफॉर्म स्पीड को? नॉन यूनिफॉर्म स्पीड इसको हमको डिफाइन करना होगा। क्या कहेंगे, if a body covers unequal distance, unequal distance in equal interval of time, equal interval of time, then speed is called non-uniform speed, non-uniform speed. तो आई होप आपको uniform and non uniform speed अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो, अ, स्पीड को, है ना, चाहे हम एवरेज स्पीड कहें, है ना, इंस्टेंटेनियस स्पीड कहें, यूनिफॉर्म स्पीड कहें, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड कहें, ठीक है, तो इसकी क्या मीनिंग होती है वो आपको बहुत अच्छे ढंग से समझ में आ रहा है। अगर यूनिफॉर्म आता है मतलब कांस्टेंट आता है वैल्यू, हम उसको क्या कहेंगे, यूनिफॉर्म स्पीड कहेंगे। और अगर उसकी वैल्यू लगातार बदल रही है तो हम उसको क्या कहेंगे, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड कहेंगे, ठीक है। तो this is all about speed, okay. Now <clears throat> अब बेटे स्पीड के बाद, अब स्पीड बेसिकली क्या चीज था, जिसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड है, क्योंकि स्पीड क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। अब हमको अगर स्पीड के साथ-साथ डायरेक्शन भी बताना हो, ठीक है, स्पीड के साथ-साथ डायरेक्शन भी बताना हो, तो हम एक नए क्वांटिटी का यूज करते हैं, that is called velocity. Okay, so next topic is velocity. Velocity see, अगर आपको स्पीड अच्छे से समझ में आया है तो वेलोसिटी एकदम सेम है, बिल्कुल सेम है, बस आपको क्या समझना है कि स्पीड क्या था, स्पीड में हम डिस्टेंस ट्रेवल करते थे, वेलोसिटी में हम क्या करते हैं, डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करते हैं, ठीक है। सिर्फ एक ही फर्क है कि उसमें हम डिस्टेंस ट्रेवल करते थे, यहाँ हम डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करेंगे, ठीक है। तो जैसे हम स्पीड डिफाइन करते थे distance per unit time, distance travelled per unit time, वैसे ही वेलोसिटी में हम कैसे डिफाइन करते हैं, displacement travelled per unit time. Okay, so velocity is defined as <clears throat> displacement travelled per unit time is called velocity, is called velocity, ठीक है। सो बेटे वेलोसिटी क्या हो जाएगा, velocity equals to displacement upon time. क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम।
This is velocity, understood? तो बेटे अगर मैं बोलूं कि वेलोसिटी को, वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी होगी, वेक्टर होगी कि स्केलर होगी, तो एक चीज आपको समझ में आता है कि ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो ऑब्वियसली वेलोसिटी भी क्या होगा, वेक्टर क्वांटिटी होगा, ठीक है। तो we can say it is a vector quantity. कैसी क्वांटिटी है बेटे, वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक। देन अगर मैं पूछूँ कि इसका एसआई यूनिट क्या होगा, तो बेटे डिस्प्लेसमेंट का क्या होता था, मीटर, टाइम का क्या होता था, सेकेंड। तो इसका भी एसआई यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड ही होता है। Its SI unit is metre per second, ठीक है। और मीटर पर सेकेंड इसका भी एसआई यूनिट होता है। डायमेंशनल फॉर्मूला इसका क्या होगा बेटा, इट्स डायमेंशनल फॉर्मूला इज, तो डायमेंशनल फॉर्मूला डिस्प्लेसमेंट यानी क्या बेटा, लेंथ, तो एल हो गया, टाइम यानी टी, क्या हो जाएगा बेटे, L T minus one, L T minus one, ठीक। This is dimensional formula, clear. Vector quantity है, मीटर पर सेकेंड होता है और इसका dimensional formula L T minus one होता है, ठीक है। तो ये रही बातें बेटा डिस्प्लेसमेंट की, ओके। तो आप क्या देख रहे हो बेटा, बाकी सारी चीजें सेम है। मीटर पर सेकेंड स्पीड का भी होता था यूनिट, इसका भी यूनिट है। L T minus one dimensional formula इसका भी होता था और उसका भी होता था, ठीक है। फर्क बस क्या है, स्पीड जो है वो स्केलर था और वेलोसिटी जो है वो वेक्टर क्वांटिटी है। The only difference is this, ठीक है। आगे आगे अब देखो बेटा, टाइप्स ऑफ वेलोसिटी की बात करते हैं, वेलोसिटी के टाइप्स की बात करते हैं। तो जैसा आपने देखा बेटा, वहाँ हमने दो कैटेगरी बनाई थी, यहाँ पर भी हम लोग क्या करते हैं, दो कैटेगरी बनाते हैं, ठीक है। एक को कहते हैं average velocity, average velocity and दूसरे को कहते हैं instantaneous velocity, instantaneous velocity, okay. Again average velocity क्या होगा, तो जैसा कि आपको पता है एवरेज स्पीड क्या होता था, एवरेज स्पीड होता था total distance upon total time, here total displacement upon total time, okay. So average velocity.
ठीक है, एवरेज वेलोसिटी तो क्या बोलेंगे बेटे? Total displacement divided by divided by total time taken, total time taken is called average velocity, average velocity. Understood? So average velocity क्या हो गया बेटा? टोटल डिस्प्लेसमेंट, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट अपॉन क्या? टोटल टाइम, टोटल टाइम। तो बेटे डिस्प्लेसमेंट को आप क्या लिख सकते हो? Del x upon del T. मैंने आपको पहले भी बताया है वेक्टर क्वांटिटी को शो करने के लिए क्या करते हैं बेटा, ये ऐसा एरो लगाते हैं, ठीक है। तो ये आपको डिस्प्लेसमेंट को दिखाता है। तो डिस्प्लेसमेंट जैसा कि आप जानते हो बेटा, फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। तो x2 final हुआ, x1 मान लो इनिशियल हुआ, तो x2 minus x1 आपको क्या दे देगा बेटा? डिस्प्लेसमेंट दे देगा। और टाइम का इंटरवल कैसे पता चलेगा? t2 minus t1 से। तो like this you can find क्या? एवरेज वेलोसिटी, ठीक है, average velocity, this is average velocity. तो सब कुछ सेम है बेटा, कुछ भी अलग नहीं है, है ना। सिर्फ आपका क्या हो रहा है, डिस्टेंस कन्वर्ट हो जा रहा है किससे? डिस्प्लेसमेंट से, है ना। वहाँ पर डिस्टेंस अपॉन टाइम करते थे, यहाँ डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम करते हैं, ठीक है। तो एवरेज वेलोसिटी आपको समझ में आ गया, क्लियर। इसी तरीके से बेटे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के लिए, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी जैसा मैंने आपको बोला है कि इंस्टेंटेनियस का मीनिंग ही होता है बेटा at a particular instant of time, एक सर्टेन टाइम पर, ठीक है। तो सर्टेन टाइम पर की जो वेलोसिटी होगी वो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कहलाएगी, ठीक है। The velocity at a particular instant of time, at, at a particular instant of time, instant of time is called Instantaneous velocity, instantaneous velocity, okay. तो बेटे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के लिए क्या करते हैं, पर्टिकुलर इंस्टेंट की बात करते हैं। जब पर्टिकुलर इंस्टेंट की बात होती है तो जो टाइम का इंटरवल है वो घट जाता है, वो जीरो हो जाता है। और टाइम इंटरवल को जीरो कैसे दिखाते हैं, लिमिट लगा करके del t tends to zero दिखा देते हैं। जो आपका del x by del t था, है ना, वही आपका अब बन जाता है क्या, d x by d t, ठीक। सो v इक्वल्स टू क्या आया बेटे, d x upon d t. तो क्या अलग है इसमें, क्या इस, क्या अलग है बेटे इसमें और इंस्टेंटेनियस स्पीड में, उसमें भी यही था, d x upon d t था, लेकिन ये एरो नहीं था। क्यों? क्योंकि वहाँ पर डिस्टेंस था और यहाँ पर क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। तो डिस्प्लेसमेंट को यहाँ पर डिफरेंशिएट करना है। तो एक बार आप अगर डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट करते हो तो आपको क्या मिल जाता है, वेलोसिटी मिल जाता है। तो एवरीथिंग इज सेम अगेन। हाँ, तो instantaneous velocity is by, uh, you can find by differentiating displacement once, okay, time के साथ। डिफरेंशिएशन कैसे करना है वो हमने आपको सिखाया है, ठीक है बेटे, ओके। तो दिस इज इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। तो एवरेज वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, ये दोनों चीज हमने सीखा। अब हम बात करने वाले हैं और दूसरी टाइप, अ, कैटेगराइजेशन। जैसा हमने स्पीड का दूसरा कैटेगराइजेशन देखा था, वेलोसिटी का भी एक और कैटेगराइजेशन है जिसमें हम क्या करते हैं बेटे, एक को कहते हैं यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म वेलोसिटी और एक को कहते हैं हम non uniform velocity, non uniform velocity, ठीक। तो अगेन यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब क्या होता है, इसका v क्या रहेगा बेटा, कांस्टेंट है, और इसका जो v रहेगा वो कांस्टेंट नहीं रहेगा, ठीक है, इसका v कांस्टेंट नहीं रहेगा, ठीक है। अच्छा, चूँकि वेक्टर क्वांटिटी है तो आप इसको एरो लगा सकते हो, है ना बेटे, एरो लगा करके हम वेक्टर क्वांटिटी को शो किया करते हैं, क्लियर। तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी, अच्छा जैसा हमने यूनिफॉर्म स्पीड को डिफाइन किया था कि भाई इसमें क्या होगा, equal displace, equal distance travel करेगा इक्वल टाइम इंटरवल में, उसी प्रकार से यूनिफॉर्म वेलोसिटी को आप कह सकते हो कि भैया इसमें क्या होगा, इक्वल डिस्प्लेसमेंट होगा, वहाँ इक्वल डिस्टेंस होता था, यहाँ इक्वल डिस्प्लेसमेंट होगा, है ना। If body travels equal displacement.
in equal interval of time, interval of time, speed is called, sorry, velocity is called, velocity is called uniform velocity, uniform velocity. Okay, and similarly अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर हम क्या कहेंगे, नॉन यूनिफॉर्म कह देंगे। If body travels unequal displacement, unequal displacement in equal interval of time, equal interval of time, then velocity <clears throat> velocity is called non-uniform velocity, non-uniform velocity. Okay, तो we understood uniform velocity क्या होता है and non-uniform velocity क्या होता है, ठीक। अब देखो बेटे, <clears throat> हमको ये समझना है कि स्पीड और वेलोसिटी में डिफरेंस क्या है, ठीक है। Difference between speed and velocity, okay, difference between speed and velocity. See, अगर मान लो मैं कहूं, कहूं कि ये पॉइंट ए है, this is point B and this is point C, this is, uh, 3 meter, this is 3 meter and this is 4 meter. Okay, and, uh, let's say कि टोटल टाइम जो है, टोटल टाइम वो है टी बराबर 7 सेकेंड, ठीक है। तो बेटे डिस्टेंस कितना कवर किया आपने, डिस्टेंस कितना कवर किया, तो आप क्या करते थे बेटा, सीधा सीधा इसको ऐड कर देते थे, 7 मीटर डिस्टेंस हो गया। और मैं जब पूछता था कि बेटे डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, तो आप कहते थे सर डिस्प्लेसमेंट के लिए हमें इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को एक स्ट्रेट लाइन से जोड़ना होता है। स्ट्रेट लाइन से जोड़ने के बाद जो इसकी लंबाई होगी वही हमारा डिस्प्लेसमेंट होगा। तो यहाँ हम क्या कर लेंगे बेटा, पाइथागोरस यूज कर लेंगे और ये मेरा 5 मीटर आ जाएगा। सो डिस्प्लेसमेंट इज 5 मीटर। हम्म, तो बेटे अब मैं अगर आपसे पूछूं, बताओ बेटा स्पीड क्या, तो जैसा आपने पढ़ा है स्पीड होता है distance upon time, distance upon time. तो बेटे डिस्टेंस आपका कितना आया, सेवन है ना, और टाइम आया कितना, सेवन। ठीक है बेटे, तो ये देखो क्या हो गया, seven into seven seven cancel हो गया, तो आया आपके पास वन मीटर पर सेकेंड। लेकिन जब मैं पूछूं कि वेलोसिटी क्या है, तो आप क्या बोलोगे बेटे, वेलोसिटी होता है sir displacement upon time. Okay, displacement upon time. तो डिस्प्लेसमेंट कितना है सर, डिस्प्लेसमेंट तो पाँच है और टाइम कितना है, सात है, तो ये कितना हो गया, पांच बटा सात metre per second, which is approximately zero point seven metre per second. ठीक है, तो क्या देख पा रहे हो बेटे, क्या देख पा रहे हो कि स्पीड निकालने के लिए आपको डिस्टेंस अपॉन टाइम करना होता है, वेलोसिटी निकालने के लिए, सॉरी वेलोसिटी निकालने के लिए डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम किया हो, करना होता है। तो जब हमने इस एग्जाम्पल में लिया बेटा, तो इसमें हमने क्या किया देखो, तो पहले हम ऐसे गए थे है ना, देन हम यहाँ से ऐसे गए। हमने क्या करा बेटा, डायरेक्शन चेंज किया है ना, पहले स्ट्रेट जा रहे थे फिर ऐसे मुड़ गए, तो हमने डायरेक्शन चेंज किया। तो इस दौरान आपको क्या दिख रहा है, इस दौरान आपको दिख रहा है कि आपका जो स्पीड है, है ना, स्पीड है वो बड़ा है किससे, वेलोसिटी से, है ना, और डिस्टेंस जो है वो बड़ा है किससे, डिस्प्लेसमेंट से। डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट से बड़ा है और स्पीड वेलोसिटी से बड़ा है। तो हमने पढ़ा था बेटा, है ना, पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि जब डायरेक्शन चेंज होता है तो उस समय डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट से बड़ा होता है, तो ऑब्वियसली स्पीड भी वेलोसिटी से क्या होगा, बड़ा होगा। ठीक है, स्पीड भी वेलोसिटी से बड़ा होगा। अब इसी एग्जांपल में अगर मैं बोलता कि मैं सिर्फ ए से बी गया होता और मुझे तीन सेकंड लगे होते, ठीक है, सिर्फ ए से बी के दौरान, तो क्या होता, ए से बी के दौरान बताओ बेटे डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस ए से बी के दौरान डिस्टेंस कितना है, थ्री मीटर, एंड डिस्प्लेसमेंट कितना है, डिस्प्लेसमेंट वो भी थ्री ही है, है ना, यही स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस भी है और यही डिस्टेंस भी है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर हो रहा है। तो स्पीड कितना होगा बेटा, distance upon time three by three, और वेलोसिटी भी क्या होगा, displacement upon time three by three. तो दोनों ही क्या हो जा रहे हैं आपको, one metre per second and one metre per second. तो इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में आपका जो स्पीड और वेलोसिटी है वो क्या आ रहा है, इक्वल आ रहा है। स्पीड और वेलोसिटी क्या हो रहे हैं, इक्वल हो रहे हैं। आ रही बात समझ में? ठीक है, तो what we can conclude here, हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि।
स्पीड जो है वो हमेशा या तो ग्रेटर होगा या तो इक्वल टू होगा किसके? वेलोसिटी के, है ना? क्यों बेटा, क्यों ऐसा? क्योंकि हमने पढ़ रखा है कि डिस्टेंस जो होता है ना, डिस्टेंस वो हमेशा या तो बड़ा होता है या तो बराबर होता है डिस्प्लेसमेंट से, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट से। इसलिए ऑब्वियसली स्पीड भी क्या होगा, हमेशा ग्रेटर देन या इक्वल टू होगा वेलोसिटी के, ठीक है। तो अगेन बेटे स्पीड हमने क्या बोला, ग्रेटर देन होगा या इक्वल टू होगा किससे, वेलोसिटी से। ओके, तो कब इक्वल टू होगा और कब बड़ा होगा? इक्वल टू कब होता है बेटा, जब मैंने क्या बोला कि जब आप स्ट्रेट लाइन में चल रहे होते हो, ठीक है, straight line motion, straight line motion, कोई डायरेक्शन में चेंज नहीं होना चाहिए, straight line motion without change in direction, without changing direction. ऐसा जब आप चलोगे तो आपका स्पीड और वेलोसिटी क्या होगा, बराबर होगा। और ग्रेटर कब होगा बेटा, अगर डायरेक्शन चेंज हुआ है तो हमेशा स्पीड जो है वेलोसिटी से बड़ा होगा, if direction changes, if direction changes. आगे बात समझ में? ओके, तो ये हो गई बात बेटे, क्लियर। अच्छा, और क्या जानते हैं बेटे, हमने, हमने जाना था कि स्पीड जो है ना, speed can never be negative, speed can never be negative, ठीक है, स्पीड कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता, लेकिन वेलोसिटी हो सकता है। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी क्या चीज है बेटा, वेक्टर क्वांटिटी है। तो वेक्टर चीज, वेक्टर जो है वो डायरेक्शन डिपेंडेंट होता है। अब हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमने किस डायरेक्शन को पॉजिटिव लिया है, किस डायरेक्शन को नेगेटिव। मान लो ये एक लाइन है, मैंने बोला भैया आप इधर जाओगे तो पॉजिटिव बोलना और इधर जाओगे तो नेगेटिव बोलना, है ना, इब-, इधर जाओगे तो पॉजिटिव बोलना, इधर जाओगे तो नेगेटिव बोलना। तो बेटे यहाँ पर देखो प्लस भी आ गया, माइनस भी आ गया, लेकिन स्पीड में ऐसा कुछ नहीं होता, उसमें डायरेक्शन ही नहीं होता, तो किधर भी जाओ हम उसको प्लस ही बोलते हैं, इसलिए उसमें नेगेटिव नहीं हो सकता। तो आपने क्या देखा बेटा, स्पीड नेगेटिव हो सकता है बट वेलोसिटी नेगेटिव नहीं हो सकता है। समझ में आया क्या? क्लियर है? प्लस बेटे मान लो हमने यहाँ से अपना, आपका घर है ये, घर से आप कहीं गए, अपने स्कूल को गए let's say, ठीक है, तो बेटे घर से स्कूल को गए और फिर मान लो घूम घुमा करके आप अपने घर को वापस आ गए, तो जब मैं बोलूँगा कि भाई आपने डिस्टेंस कितना चला तो आप बोलोगे this plus this. जब मैं बोलूँगा वेलोसिटी, अ, डिस्प्लेसमेंट कितना किया तो बोलोगे सर जीरो, है ना। तो इस दौरान अगर आप स्पीड निकालोगे, स्पीड, तो स्पीड आएगा भाई, क्योंकि डिस्टेंस जाते वक्त एक्स, आते वक्त एक्स, है ना, टू एक्स अपॉन टाइम जो भी लिया होगा उसके हिसाब से ऐसा एक स्पीड आएगा आपको। बट जब मैं वेलोसिटी बोलूँगा तो वेलोसिटी में आपको डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम करना होता है। डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ बेटा, जब आप कभी भी इस एक ही जगह से स्टार्ट करते हो और उसी जगह एंड करते हो तो आपका डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जीरो होता है। तो जीरो अपॉन समथिंग करेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो। तो उसमें मेरा एवरेज वेलोसिटी क्या आया, जीरो। तो इससे क्या समझ में आया मुझे कि जब हम मोशन करके आते हैं, जब हम मोशन करते हैं तो हमारा एवरेज वेलोसिटी जीरो हो सकता है, बट एवरेज स्पीड कभी जीरो नहीं हो सकता है। तो इन सब बातों के आधार पर हम क्या कर सकते हैं, डिसाइड कर सकते हैं कि क्या-क्या डिफरेंसेस हैं स्पीड एंड वेलोसिटी के बीच में। ठीक है, तो स्पीड एंड वेलोसिटी, ओके। चलिए, तो फर्स्ट क्या हो गया बेटा, स्पीड क्या होता है, स्पीड क्या होता है, distance upon time, distance upon time. And velocity क्या होता है, displacement upon time, displacement upon time. ठीक, दूसरा क्या हुआ, ये स्केलर है, स्केलर क्वांटिटी है, एंड ये क्या है बेटे, वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक, तीसरा क्या हुआ, स्पीड कभी निगेटिव नहीं हो सकता, it can never be negative, it can never be negative. ये क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, it can be negative, positive और जीरो। ठीक, चौथी चीज, चौथी चीज, स्पीड हमेशा क्या होता है बेटा, greater than equal to velocity होता है, और यहाँ पर वेलोसिटी क्या होता है, हमेशा less than equal to speed होता है। ठीक, पांचवी चीज, in a journey, in a journey average speed can never be zero, can never be zero, but average velocity, but average velocity, average velocity can be zero, If initial position and final position is same, if initial position and final position is same, final position is same, ठीक। तो ये हुई बेटे स्पीड और वेलोसिटी के बीच में डिफरेंसेस, क्लियर। अब हम क्या करेंगे, कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे जिसमें कि हम स्पीड, अभी तक हमने कुल मिलाकर के क्या हुआ बेटा, चार चीजें सीखा है ना, चार चीजें सीखी हमने। एक डिस्टेंस सीखा, देन डिस्प्लेसमेंट सीखा, ठीक, देन हमने स्पीड सीखा एंड अभी अभी हमने वेलोसिटी सीखा, ठीक है। तो अब हम कुछ ऐसे एग्जांपल्स लेंगे बेटा जो इन चारों चीजों को कवर करते हुए रहेगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल, अगर मान लो बेटा मैं बोलूं कि ये एक सर्कुलर ट्रैक है जिसका रेडियस सेवन मीटर है, ठीक, जिसका रेडियस कितना है, सेवन मीटर है। अब ये जो है एक पार्टिकल यहां से घूम करके इसके परपेंडिकुलर यहां पहुंच जाता है, ऐसा घूमते हुए इस तरीके से ये यहां पहुंच जाता है, ठीक है बेटे। ये कितना है, 90 डिग्री है, ओके। ये मान लो ए पॉइंट कह देता हूं और ये पॉइंट बी कह देता हूं, ठीक है। तो आपको क्या-क्या पता करना है, डिस्टेंस क्या होगा, दूसरा डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, and if time taken is t बराबर 10 सेकेंड, ठीक है, ए से बी जाने में अगर उसको 10 सेकेंड लगता है तो स्पीड बताइए और वेलोसिटी बताइए। तो देखो हमारा जो चारों टॉपिक था वो इसमें कवर हो जा रहा है ना बेटे। तो चलिए करते हैं इसको सॉल्यूशन। हम्म, तो पहला चीज बेटा डिस्टेंस है ना, फर्स्ट क्या है, डिस्टेंस। तो डिस्टेंस के लिए जैसा कि आपको पता है आपको क्या करना होता है, ये पूरा चीज निकालना होता है। तो आप सबको पता है बेटा ये जो है ये क्या है, एक फुल सर्कल का क्वार्टर है, है ना। तो सर्कल के केस में मैंने क्या बताया था, डिस्टेंस क्या होता है, two pi r into N. तो यहाँ पर एन कितना हुआ बेटा, वन फोर्थ, तो ये हो गया one by four. So two pi की value twenty two by seven, R is seven and one by four, so seven seven gets cancel, है ना। और, हम्म, क्या हो जाएगा बेटे, दो और ग्यारह, ये चार से कैंसिल हो जाएगा बेटा, तो ये कितना आया? 11 metre. So distance is how much? 11 metre. Clear? Okay, now अब आपको क्या चाहिए? सेकेंड चीज चाहिए, that is displacement. तो जैसा कि आपको पता है डिस्प्लेसमेंट के लिए अपने को क्या करना होता है, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को स्ट्रेट लाइन से जोड़ना होता है। तो यहाँ से चले थे यहाँ तक, तो ये आप ऐसे स्ट्रेट लाइन से जोड़ देंगे, ठीक है बेटे। तो ये हो जाएगा आपका डिस्प्लेसमेंट। तो बेटे ये सेवन मीटर है तो ये भी तो सेवन मीटर ही होगा, क्योंकि ये भी रेडियस है और ये भी रेडियस है, है ना। प्लस ये 90 डिग्री है, तो ये तीनों मिलकर के क्या बना ले रहे हैं बेटे, ये ऐसा ऐसा और ऐसा मिला करके एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। तो यहाँ पर पाइथागोरस यूज करेंगे और ये ए बी डिस्प्लेसमेंट जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, है ना, स्क्वायर रूट सेवन का स्क्वायर प्लस सेवन का square which is seven root two metre. इतना क्या हो गया बेटा आपका डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक। तीसरी चीज जो आपको निकालनी है वो है स्पीड। तो स्पीड क्या होता है बेटा, speed distance upon distance upon time, ठीक है। तो डिस्टेंस कितना हुआ बेटा, देखो आपने निकाला 11 मीटर और टाइम आपने कितना लगाया 10 सेकेंड, तो ये कितना हो गया बेटा 1.1 मीटर पर सेकेंड स्पीड हो गया। एंड वेलोसिटी के लिए आपको क्या करना होता है, वेलोसिटी के लिए आपको डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम करना होता है। तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा बेटा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, अभी आपने निकाल रखा है सेवन रूट टू अपॉन कितना बेटे दस, तो सेवन, और आपको पता है रूट टू की वैल्यू क्या होती है बेटा, 1.414 होता है। मैं अप्रॉक्स में 1.4 ले लेता हूँ, चौदह सत्ते कितना हो जाएगा बेटा अंठानवे, nine point eight upon ten which is zero point nine eight metre per second, ठीक है बेटे। तो देखो इस तरीके से हमने स्पीड, वेलोसिटी, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट सब हमने निकाला। ओके, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप आसानी से कर सकते हैं। We will take one more example, ठीक है। तो बेटे अगेन हमने क्या किया, एक सर्कुलर ट्रैक ले लिया। इस बार हमने क्या किया बेटा कि इसका जो रेडियस है वो भी हमने सेवन मीटर ही रखा, बट this time हम यहाँ से चले, यहाँ से चले और ऐसे चलते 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 हम डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट पे जाके रुके, ठीक है। कहाँ रुके, डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट पर, ए से बी, ऐसे यहाँ तक आ गए हम, ठीक है। अगेन हमें वही सारी चीजें करनी है। मान लो इस बार हमें बेटा टाइम कितना लगा यहाँ से यहाँ जाने में, let's say, hmm, टी बराबर लग गया 22 सेकेंड, 22 सेकेंड, ठीक है। तो अगेन आपको वही सारी चीजें करना है। पार्ट ए डिस्टेंस निकालना है, पार्ट बी डिस्प्लेसमेंट निकालना है, पार्ट सी स्पीड निकालना है एंड पार्ट डी वेलोसिटी निकालना है, ठीक है बेटे। ये रहा आपका होमवर्क, ठीक है। इसको आपको सॉल्व करना है और हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे डाउट सेशन में, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल बेटे, फिर से, फिर से हमने क्या किया, वही एक सर्कुलर ट्रैक लिया, वही रेडियस लिया 7 मीटर, ठीक है। और एक आदमी जो है यहाँ से घूमना चालू किया और घूमते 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 यहाँ जाके रुका 90 डिग्री, ठीक है। यहाँ से ऐसे ऐसे घूमते हुए ऐसे यहाँ तक आके रुका, ठीक है। तो और इस दौरान इन्होंने टाइम लिया बेटा, टाइम लिया 33 सेकेंड, ठीक है, 33 सेकेंड। अगेन आपको वही सारी चीजें निकालनी है, ठीक है। डिस्टेंस, ये, ये चारों चीजें आपको निकालनी है इसमें भी, ठीक है। तो ये तीन, आ, आ, सॉरी, ये दूसरा सेकंड एग्जांपल हो गया बेटा, इसको भी आपको सॉल्व करके रखना है, ठीक है। चलो अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो मैंने बोला भाई कि एक ऐसा, ये 10 मीटर है और ये 5 मीटर है, ऐसा एक रेक्टेंगुलर बाउंड्री है, रेक्टेंगुलर बाउंड्री है। कोई बंदा जो है इस पर चलना शुरू करता है, यहाँ से चलता है ए से, और ए से ऐसे जाता है, ऐसे जाता है, ऐसे जाता है और यहाँ जाके रुकता है। ए से बी जाता है, बी से सी जाता है, सी से डी जाता है, ठीक है। तो ए से बी, बी से सी एंड सी से डी ऐसा जाता है। तो इस दौरान आपको निकालना है और इस दौरान ये मान लो कितना समय ले लेता है, टी बराबर 25 सेकेंड ले लेता है, ठीक है, 25 सेकेंड। तो we have to find part A, distance, displacement Speed and then velocity. Okay, ये चार चीजें आपको इस सवाल में भी निकालने हैं, ठीक है। ये तीनों क्वेश्चन आपको सॉल्व करके रखने हैं और हम लोग इसको डिस्कस करेंगे अपने डाउट सेशन में, ठीक है बेटे। तो आपको बना के रखना है स्पीड वेलोसिटी तक, ठीक है, ये वेलोसिटी तक, और अगले, अगले नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग नया टॉपिक सीखेंगे विच इज एक्सेलरेशन। ओके बच्चों, बाय बाय।